देखी में उध्यवपुल में जोईन करने की परशात सबसे पहले हमारा जो लक्से ठाव जो पृतन दोज यूज़े इसको सब्रृतिसेत अचीव करने का लक्षे था और वह लक्षे हमने आने के बाद में इदिन सेवन जेज हमने अच्व कर लिया था आज की तारीक में एक देले में जोइन किया था उसमें सेकंड भी 63% लोगों को लगी थी तो आज 24% लोगों को लगी है हमारे तमांग प्रयास जारी है लेकिन इसके वावज़ूद भी तो सेकंड भूज का लगसे है उसको पूर्ण करने की दरस्टी से हमने सब हरसंभव प्रयास किया हमारी मसीनियर ने भी वैक्तिय तरूर से भी अप्रोच किया इसमें जिन लोगों ने प्रत्रण डोज लगा दी है उन्हें सेकंड डोज लगा दी चीए क्योंकि किसी को भी यह अधिकार नहीं है कि वो वैक्सिनेशन नहीं लगवा कर अपने परिवार और समाज की सुर्खसा को खत्रे में डाले इस द्रस्टी से मैंने लोगों से अप्ली की है कि वे सेकंड डोज लगाएं जिससे वे सोमा अपने परिवार की सुर्खसा कर सकें और समाज की सुर्खसा कर सकें यह राश्टी कारिकर में इसमें मैंने उन सबसे संदेज भेज़ कर और सहयों की अपील किये जिससे जो सेकं अच्छा काम किया और प्रदेश में हम दूर से में बखर है उसकी भी हम कोसिस कर रहे हैं कि । इस्वाइन पहुंतर लग जाए और शॉप बढ़विएरियों को तरय से इतकिय हैं लेकिन से एकिन रोज जो उस फोष कहा हैं और जब वेक्सिनेशन शुरू हुआ तब लोगों को वेक्सिन के प्रती जागलू करने के लिए केंदर सरकार ने अमिता बच्चन के आवाज का उपयोग लिया था और उसका परिणाम है कि आज 160 करोड के असपास देजवर में वेक्सिन लग चुकिता आपको लगता है कि तो 25 पर इसेंट रिशियो उदैपुर में बाकी है आपकी आवाज के मारता जागलू फोके और ये रिशियो 100 परसंद गाएगा माननी मुख्यमंत्री महुद्य का और अजिस्यकार का और चिल्या परसासन का वैक्सिनेशन पर बहुत ज्यादा जोर है और रैक्सिनेसं नहीं ऐसा है जिसे और रचाव संबर है इसलिए हम लोगों को जालू करने के पुरस्टी से जिला प्रसासिंग का मुख्या होने के नाते हैं मैंने लोगों से निवेदिन किया है कि वो फर्स जोर लगवा चुके हैं इसलिए सिक्न्ड रोज लगवा हैं जिससे वोस्टी उमसुर्ण से प्रसक्ति मैं उद्यपूर जिला का लक्टर ताराचन मेना बोल रहा हूँ आप सब जानते ही हैं कि कोरोना से बचाव के लिए मास्क और टिका करन महतुपन उपा है क्या आपने कोरोना टिके की दोनों डोज लगवा लिए यदि नहीं तो स्यम परिवार और समाज के इत्मे तत्काल कोरोना का टिका लगवाएं टिका लगवा कर कोरोना से खुद भी बचें औरों को भी बचावें आसा करता हूँ कि हाप टिका लगवा कर अपने सामाजिक दैतु का निर्भन करेंगे धन्यवाद